हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग। Myself Tarachand, team math CLC Sikar. So आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना जो MTS 7 है उसका सॉल्यूशन। तो देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है देखिए आपका, consider f of x will be equal to 2x cube minus 3p minus 3x square plus 6px plus p plus 2 for all x belong to real number. ठीक है ना, सभी x के लिए आपको ये एक क्यूबिक इक्वेशन दी गई है x के अंदर, और आपको ये बोला गया है कि इस क्यूबिक इक्वेशन का कोई भी लोकल मिनिमा और लोकल मैक्सिमा नहीं है। Then the number of integral values of p। तो आपको बताना है कि p की कितनी इंटीग्रल वैल्यूज यहाँ पर पॉसिबल हो सकती है, उसके बारे में हमें क्या करना है, डिस्कस करना है। सो चलिए करते हैं बात। देखिए, किसी भी इक्वेशन के अंदर, क्यूबिक के अंदर लोकल मैक्सिमा और लोकल मिनिमा कब नहीं होता है, जब वो कैसा हो आपका ग्राफ, या तो हमेशा इंक्रीजिंग हो और या फिर आपका ऑलवेज कैसा हो, डिक्रीजिंग हो। और इस केस में हम क्या करते हैं, इस केस में हम लोग जो ऐसा कब बनेगा, जब उसका f dash x कैसा हो, हमेशा पॉजिटिव हो। और देखिए f dash x हमेशा पॉजिटिव कब होगा, तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि f dash x होगा क्या। तो यहां से मिलेगा हमें 6x square minus 6 time p minus 3 time x और प्लस 6p ये आ जाएगा। और इसकी वैल्यू देखिए हमेशा पॉजिटिव है, इसका मतलब क्या हुआ कि इस क्वाड्रेटिक की वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए। एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट पॉजिटिव है, इसका मतलब इस क्वाड्रेटिक का ग्राफ ऐसा बनना चाहिए। ठीक है, अच्छा यहाँ पर टच भी कर सकता है, ठीक है ना, क्योंकि इक्वल टू 0 भी अगर हो गया तो भी काम चल जाएगा। ठीक है, ये शेप बन सकती है। और अगर ऐसा होगा तो d क्या होगा हमारा, लेस देन और इक्वल टू 0। और जब आप d की वैल्यू करेंगे लेस देन और इक्वल टू 0, तो देखिए 6 तो आ जाएगा कॉमन, तो 36 b square p minus 3 का whole square minus 4ac, 4 into 6 तो आपका आ चुका है, और उधर से आ जाएगा p will be less than और इक्वल टू 0। इसको सोल्व करते देखते कितना आएगा, 36 तो उधर चला जाएगा 0 की तरफ, और आपको मिलेगा p square minus 6 minus 4 minus 10p plus 9 will be less than और इक्वल टू 0। इसके फैक्टर कर लिए 1 एंड 9 आएंगे, तो आपको जो मिलेगा p minus 1 into p minus 9 will be less than और इक्वल टू 0। तो p की जो वैल्यूज आ रही है आपके पास में, p का जो इंटरवल आ रहा है कि ये नेगेटिव और 0 होना चाहिए, तो ये आएगा जब p आपका कहाँ से कहाँ लाई करेगा, 1 से लेकर के 9 तक। और आपको बताना है कि p के कितनी इंटीग्रल वैल्यूज होगी इस इंटरवल के अंदर, तो 1 से स्टार्ट होकर के 9 तक आपके सामने टोटल 9 नंबर्स होंगे, और इस तरीके से आपका जो सेकंड ऑप्शन है वो यहाँ पर क्या होगा, सही होगा। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 क्या है देखिए हमारा, क्वेश्चन नंबर 2 के अंदर आपको बोला गया है कि तीन इक्वेशंस दी गई है, ठीक है, और 0 से 2 पाई के अंदर which of the system of the equation, ये जो इक्वेशन है इसका एटलीस्ट दो सॉल्यूशन होने चाहिए। तो देखिए इक्वेशंस के एटलीस्ट दो सॉल्यूशन कब होते हैं होमोजीनियस इक्वेशंस का, क्योंकि होमोजीनियस इक्वेशन है, इसके अंदर कांस्टेंट टर्म 0 है, तो इसका आपके सामने एक से ज्यादा सॉल्यूशन तभी पॉसिबल होते हैं जब उनसे जो डिटर्मिनेंट बनती है उसकी वैल्यू क्या हो जाए, 0 हो जाए। और इससे जब आप डिटर्मिनेंट की वैल्यू 0 करेंगे तो देखिए बात करते हैं कि थीटा कितना आएगा। तो यहाँ मिलेगा हमें 3 cos theta, यहाँ पर मिलेगा हमें माइनस साइन थीटा, और यहाँ पर है हमारे पास में 1। ऐसे ही दूसरी के अंदर 3 साइन थीटा, इसके साथ में आएगा हमारे साथ में 3 साइन थीटा के साथ में cos theta, और cos theta के बाद हमारे सामने है 1। और ऐसे ही तीसरी के अंदर है आपके सामने 1, 1 और -2। ठीक है, इसको हमें सॉल्व करना है। चलिए थर्ड रो के करस्पॉन्डिंग सॉल्व करते हैं, देखते हैं कितना आएगा। सो 1, इसके साथ में आएगा minus sine theta minus cos theta. Clear है बच्चों? -1, इसके साथ में आएगा आपके सामने 3 cos theta, और इधर से आएगा आपके सामने -3 sine theta, 3 cos theta -3 sine theta. आगे बात करते हैं, नेक्स्ट आएगा आपके सामने -2, इसके साथ आएगा 3 cos square theta plus 3 sine square theta. So 3 तो कॉमन आ जाएगा और cos square theta plus sine square theta जो कि 1 होता है, और इसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए, 0 होनी चाहिए। देखते हैं कितना आ रहा है। देखो बच्चों यहाँ पर मिलेगा आपको -3 साइन थीटा, और इधर है आपके सामने कितना, minus sine theta minus cos theta, हाँ, so minus minus plus 3 sine theta हो जाएगा, और इधर है आपके सामने माइनस साइन थीटा, सो ये बनेगा 2 साइन थीटा, साथ में आएगा minus cos and -3 minus का 4 कॉस थीटा, और that will be equal to आ जाएगा आपके सामने 6। तो आपको बताना है कि इस इक्वेशन के टोटल कितने सॉल्यूशन होंगे। तो देखिए ये जो इक्वेशन है ये साइन के अंदर कैसी है आपके पास में, a sine theta plus b cos theta, जिसकी मैक्सिमम वैल्यू आ सकती है 4 प्लस 16 जो कि है √20, जो 6 से छोटा नंबर होगा। इसका मतलब ये हुआ कि इसकी वैल्यू कभी भी 6 आ ही नहीं सकती। इसका आंसर तो कहां से कहां आ सकता है, -√20 से +√20, और अगर इक्वल टू में आपका 6 आ रहा है इसका मतलब ये हो गया कि इसका कोई सॉल्यूशन नहीं होगा। और आपको यही बोला गया है कि इसके दो से ज्यादा सॉल्यूशन कब होंगे, तो दो से ज्यादा सॉल्यूशन तो तब आएंगे जब ये 6 होगा, और ये कभी 6 हो नहीं सकता। तो आपका जो सही आंसर है यहाँ पर वो कितना हो जाएगा, 0। और इस तरीके से आपका जो पहला ऑप्शन है यहाँ पर वो क्या होगा, सही होगा। थीटा के मानों की संख्या जो होगी वो कितनी होगी, 0 होगी। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 3।
देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर 3 के अंदर आपको बोला गया है कि A and B are the perpendicular vector. देखिए अगर A और B perpendicular vectors है तो क्या कंडीशन होती है, A dot B will be equal to 0। अगर दो वेक्टर्स परपेंडिकुलर है तो उनका डॉट प्रोडक्ट 0 होगा। मॉड A 2 है, मॉड B 3 है, बहुत अच्छी बात है। इसको हमें सॉल्व करना है, तो देखिए इसको सॉल्व करने के लिए क्या यूज करेंगे। सबसे पहले तो दो के अंदर आपके सामने वेक्टर A और वेक्टर B है, तो सबसे पहले तो आप उसको ऐसे लिख सकते हो A plus A cross B, ठीक है, यहां से आ जाएगा B और यहां से आ जाएगा A cross B, और साथ में आएगा आपके सामने प्लस पहली term as it is A plus A plus A cross B, और यहां पर A cross B और यहां पर भी A cross B। तो देखिए दूसरी वाली जो टर्म है वो तो कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। क्यों हो जाएगी जीरो? क्योंकि उसके अंदर दो टर्म सेम बन गई। जब भी किसी भी बॉक्स के अंदर दो टर्म सेम बन जाती है तो उसकी वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो। ऐसे ही पहले पार्ट को फिर से ब्रेक करेंगे, इसको फिर से ब्रेक किया तो यहां से आएगा ए, देखिए कितना आ रहा है, देखिए ए, यहां से आएगा बी और यहां से आएगा ए क्रॉस बी, और दूसरा पार्ट आएगा आपके सामने इधर से ए क्रॉस बी, यहां पर बी और फिर से ए क्रॉस बी। तो फिर से देखिए इसके अंदर भी दो टर्म सेम बन गई, ये और ये, तो इसका आंसर भी कितना आएगा, जीरो। अब इसको सॉल्व करना है तो इसको कर सकते हैं। देखिए इसको क्या लिख सकते हैं, A cross B dot A cross B, जो कि क्या होता है, mod over A cross B का whole square. A dot A को क्या लिख सकते हैं, मॉड ए का whole square. A cross B के होल स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं बच्चों, देखिए ए और बी का हमें क्या दे रखा है, मॉडुलस दे रखा है, तो ए क्रॉस बी को आप लिख सकते हो, या इसका जो होल स्क्वायर दे रखा है इसको आप लिख सकते हैं मॉड ए का होल स्क्वायर मॉड बी का whole square minus A dot B का होल स्क्वायर। सिंपल सी बात है, इसको लिखेंगे mod A mod B sine square theta, n cap तो 1 हो जाएगा मॉडुलस, और साइन स्क्वायर थीटा को लिखा 1 माइनस कॉस स्क्वायर, फिर आपके सामने पहले ही तो 1 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बचेगा और कॉस स्क्वायर के साथ में डॉट प्रोडक्ट बन जाएगा। आपको दे रखा है कि ए डॉट बी 0 है, तो यहां से आ जाएगा आपका मॉड ए का whole square into mod B का होल स्क्वायर। कितनी आ रही बच्चों वैल्यू, मॉड ए है हमारे पास में 4 और मॉड बी की वैल्यू है 3 का स्क्वायर 9, 4 इंटू 9 होता है 36। सो इस तरीके से हमारा कौन सा ऑप्शन सही हुआ, थर्ड ऑप्शन, जो कि आपका सही आंसर है। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 क्या है, देखिए क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर आपको एक पॉइंट दिया गया है और बोला गया है कि is a variable point, ये वेरिएबल पॉइंट है, इसका मतलब ये हुआ कि ये लोकस है किसी चीज का। Then least distance of P from the circle, तो इस पॉइंट P means इस लोकस की इस सर्कल से लीस्ट डिस्टेंस क्या होगी। तो सबसे पहले इसके लोकस की बात करते हैं। तो x दे रखा है आपको h और y दे रखा है आपको 3h plus 22 divide by 4। H की जगह पे x put कर दिया तो हमें मिलेगा 4y will be equal to 3x plus 22, means यह है 3x minus 4y plus 22 equal to 0। इसका मतलब ये एक लाइन है, ये पॉइंट कहाँ पे लाई करेगा, ये पॉइंट किसी एक लाइन पे <coughs> लाई कर रहा है, ठीक है। और आपको एक सर्कल दे रखा है ऐसा, आपको इन दोनों के बीच की लीस्ट डिस्टेंस पूछी है, तो वो कब लाई करती है आपकी, अलोंग the normal. और अलोंग the normal कैसे निकालेंगे डिस्टेंस, तो सिंपल सी बात है, इसका सेंटर हमें पता है that is 1, 0। इसकी इसके ऊपर परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालेंगे, और हमें सेंटर से डिस्टेंस नहीं पूछी, हमें इन दोनों के बीच की दूरी पूछी है, हमें A into AB की वैल्यू पूछी है, ना कि AC की वैल्यू पूछी है। तो AB निकालने के लिए हम पहले क्या करेंगे, AC निकालेंगे। तो देखिए बच्चों AC की वैल्यू आएगी हमारे सामने, इसमें जब पुट करेंगे तो पुट किया लाइन के अंदर 1, 0, तो 1 पुट करेंगे तो 3 0 प्लस 22 डिवाइड बाई 5, तो यहां से इसका आंसर आएगा, इसका mod there will be 5। AC की वैल्यू 5 है और इसकी रेडियस 2 है, तो यहाँ से AB निकाल सकते हैं हम। AB कितना हो जाएगा, AC minus BC, AC minus radius that is 5 minus 2, और इसको सॉल्व करोगे तो आपको मिलेगा 3। तो आपका ऑप्शन होगा 3 और आपका ऑप्शन भी सही होगा 3, दो बोथ will be 3। Clear आ गया समझ में? चलिए करते हैं आगे बात। क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं किस प्रकार का है। क्वेश्चन नंबर 5 में बोला गया है, देखिए बच्चों आपको, let the tangents are drawn to the parabola y square equal to 8x। इस पैराबोला पे टेंजेंट्स ड्रॉ करनी है पॉइंट T1 और पॉइंट T2 पर। मान लेते हैं कि ये पॉइंट A है और ये पॉइंट हमारा B है। तो देखिए बच्चों यहाँ पर टेंजेंट ऐसी जाएगी और यहाँ पर टेंजेंट ऐसे जाएगी, बहुत अच्छी बात, ठीक है, नहीं टच कर रही है यहाँ पर। Which meets the y axis at Q and R respectively, ये y axis को Q और R पर मिल रही है, अच्छी बात है, ये Q और R point है। चलिए, which meet the y axis at Q and R respectively such that T1 minus T2 का mod 5 दिया, आगे देखेंगे इसका यूज कहाँ करना है। If area of triangle PQR is 40, P कहाँ क्या है, where P is the point of intersection of the both the tangents, ये पॉइंट P है हमारा, और PQR इसका एरिया दे रखा है हमें कितना, 40 स्क्वायर यूनिट, बहुत अच्छी बात है। इसके बाद आगे क्या करना है, then the area of the parallelogram OACB, O क्या है, O है इसका vertex where O is the origin लिखा गया, बिल्कुल O is the vertex, और OACB ये एक पैरेललोग्राम है। देखिए O को A से ज्वाइन किया और O को B से ज्वाइन किया और एक पैरेललोग्राम कंप्लीट किया है, that is C, ठीक है ना। ये लाइन और ये लाइन दोनों एक दूसरे के पैरेलल और ये भी दोनों एक दूसरे के पैरेलल, ठीक है। तो देखिए कैसे निकालेंगे, इसको इससे ज्वाइन कर दीजिए, ठीक है ना। ये पॉइंट B है, ठीक है, ये पॉइंट C है, A O, ये पैरेललोग्राम बन गया, ठीक है, हो गई सारी चीजें। Then करना क्या है, <coughs> where O is the origin, तो आपसे पूछा क्या है, if the tangents this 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 where P is the point of intersection of both then the area of the parallelogram OACB। हमें इस पैरेललोग्राम का एरिया निकालना है। देखिए बच्चों कैसे निकालेंगे, ध्यान से। आप लोगों ने सबने एक प्रॉपर्टी पढ़ी है क्या, कि इसका जो एरिया होता है, ठीक है ना, तीन पॉइंट्स पर जब हम टेंजेंट्स ड्रॉ करते हैं, ठीक है, तो उन तीनों पॉइंट्स पर जो टेंजेंट्स ड्रॉ की जाती है जिन तीन पॉइंट्स पर, तो उन तीनों टेंजेंट्स के इंटरसेक्शन पॉइंट का जो एरिया होता है वो आधा होता है। और यही है आपके पास में, देखिए दो टेंजेंट्स तो आपने ड्रॉ की थी और ये भी टेंजेंट है, तीसरी वाली भी कौन सी, जो ओरिजिन पर ड्रॉ की गई है, ठीक है। तो इस ट्राइंगल का एरिया की बात करें हम अगर OAB, इस ट्राइंगल का जो एरिया होगा वो कितना हो जाएगा, वो जो इनके इंटरसेक्शन पॉइंट, देखिए ये तीनों टेंजेंट्स, ये वाली टेंजेंट और ये इंटरसेक्ट कर रही है पॉइंट P पर, ये और ये कर रही है R पर, और ये और ये कर रही है आपकी Q पर। इसका मतलब ये हुआ कि इसका जो एरिया होगा OAB का वो PQR का डबल होगा और उसका एरिया 40 दिया है, सो 40 इंटू 2 कितना हो गया 80। इसके बाद फिर से देखो बच्चों, पैरेललोग्राम का जो एरिया होता है, ठीक है, उससे अगर आप डायगोनल ड्रॉ कर देते हो तो जो दो ट्राइंगल्स बनते हैं उन दोनों का एरिया इक्वल होता है, समान होता है। तो जो पैरेललोग्राम का एरिया हो जाएगा OABC का, वो कितना हो जाएगा, वो इस ट्राइंगल का डबल हो जाएगा। कौन से ट्राइंगल का, OAB का, जिसकी वैल्यू 80 है, और इसको डबल करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 160। ठीक है, प्रॉपर्टीज आप सबको याद होगी, आपके मॉड्यूल में दी गई है प्रॉपर्टी, इसको याद कर लीजिए, क्योंकि नहीं तो इसका डेरिवेशन बहुत बड़ा होगा और बाकी नहीं तो हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। T1 T2 कोई काम नहीं आएगा, सीधा हमारा आंसर आएगा 160, फोर्थ ऑप्शन। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 क्या है देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर 6 में आपको बोला गया है कि fx equal to this, ये कोई फंक्शन है जहां पर x आपका इस इंटरवल में लाई कर रहा है, then the number of solution of the equation fx equal to 2। चलिए बात करते हैं, f of x equal to है 10x plus 2 tan square x plus 3 tan cube x up to so on। तो देखिए fx कैसे निकाल देंगे, आप सबने पढ़ा है देखिए सीक्वेंस एंड सीरीज में, अगर AGP आ जाती है तो कैसे सॉल्व करते हैं, इसको कॉमन रेशियो से मल्टीप्लाई करना है। जो यहाँ पर जीपी है उसके कॉमन रेशियो से इसको मल्टीप्लाई कीजिए, देखिए कितना आ रहा है, 4 time 10 to the power 4x up to infinity. देखो बच्चों, इसको 10x से मल्टीप्लाई करेंगे, सो इधर मिलेगा 10x into F x, ये हो जाएगा 10 स्क्वायर x, इसको एक स्टेप आगे लिख दिया, ये हो जाएगा 2 10 क्यूब x, इसको एक स्टेप आगे लिख दिया, ये हो जाएगा 3 10 to the power 4x, इसको एक स्टेप आगे लिख दिया, एंड सो ऑन इन्फिनिटी तक। इसमें से इसको क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट। देखिए एफ एक्स कॉमन आएगा तो यहाँ बचेगा 1 माइनस 10x और यहाँ पर बनेगी एक शानदार सी GP, that is 10x plus 10 square x plus 10 cube x up to infinity. आ गई जीपी। इसको सॉल्व करते हैं बच्चों, देखिए कितना आ रहा है, f of x will be equal to आएगा, इस जीपी का फॉर्मूला होता है first term divide by 1 minus r, that is 1 minus 10x, और एक 1 माइनस 10x इधर प्रेजेंट है उसको नीचे ले आए तो ये बन गया इसका होल स्क्वायर। क्लियर? तो ये तो निकाल लिया हमने एफ ऑफ एक्स कितना है हमारा, ठीक है। इसको वहां लिख देते हैं एफ एक्स और बाकी को दोबारा सॉल्व करते हैं। तो इसको मैं मिटा रहा हूं, आप लोगों ने नोट कर लिया होगा, ठीक है, और एफ एक्स को याद रख के उधर काम में लेंगे। देखो बच्चों, एफ एक्स आया हमारा कितना, f of x will be equal to 2 tan x divide by 1 minus tan x का होल स्क्वायर। एफ एक्स की वैल्यू जब 2 है तो हमें इसके सॉल्यूशंस निकालने हैं, तो एफ एक्स ये 2 पुट कर दीजिए, तो देखिए 2 से 2 कट जाएगा, यहाँ पर tan x आया था ना, 2 tan x नहीं आया था, tan x divide by 1 minus tan x का होल स्क्वायर। तो देखिए कितना आ रहा है, यहाँ से आपको मिलेगा एफ ऑफ एक्स की जगह पे 2 पुट कर दिया, so there will be equal to tan x divide by 1 minus tan x का होल स्क्वायर। इसको सॉल्व करते हैं, देखते हैं tan x की कितनी वैल्यूज आ रही है जब ये 2 होगा। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, tan x को t मान लो थोड़ी देर के लिए, 2 1 plus t square minus 2t will be equal to t। सबको लेफ्ट हैंड साइड में ले आए तो हमें मिलेगा 2t square minus 5t plus 2 will be equal to 0। तो यहाँ से मिलेगा हमें 2t minus 1 into t minus 2 will be equal to 0। 4 और 1 5, तो t की दो वैल्यूज आ रही है, एक 1/2 और एक 2। तो tan x की दो वैल्यूज आएगी, एक 1/2 और एक आएगी 2। तो देखिए आपको इंटरवल दिया है -π/4 से π/4 और दूसरा इंटरवल दिया है 3 π/4 से 5 π/4, ठीक है ना। इन दोनों इंटरवल में देखना है कि tan x की वैल्यू 1/2 कितनी बार होगी और 2 कितनी बार होगी। तो देखिए tan x की वैल्यू 1/2 होती है सबसे पहले तो 0 से π/4 में, ठीक है ना, -π/4 से 0 में तो नेगेटिव होगी, तो एक सॉल्यूशन तो आएगा आपका इस इंटरवल के अंदर।
और ये इंटरवल है आपका 135 डिग्री से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो 135 से लेकर के 5 पाई बाई 4 तक वापस tan x की वैल्यू होगी एक बार कितनी, 1/2 होगी या नहीं होगी? होगी। कौन से इंटरवल में? जब आप पाई से 5 पाई बाई 4 की तरफ जाएंगे, थर्ड क्वाड्रेंट में tan x positive होता है तो वहां पर भी होगा एक बार 1/2। तो 1/2 दो बार होगा, एक बार इस इंटरवल में और एक बार इस इंटरवल में। 2 कितनी बार होगा? तो 2 एक भी बार नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि tan x की वैल्यू 2 तब आती जब पाई बाई 4 से पाई बाई 2 के बीच में होता, तो वो इंटरवल हमें नहीं दिया गया। इधर भी 5 पाई बाई 4 से 3 पाई बाई 2 के बीच में आता, वो इंटरवल भी हमें नहीं दिया। तो हमारे सिर्फ दो सॉल्यूशन होंगे और वो आएगा हमारा ऑप्शन नंबर 2 यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के अंदर सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन, और फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 5, जिसके बारे में डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, और क्वेश्चन नंबर 1 क्या है देखिए, एफ आर प्लस से आर के अंदर दिया है और ये फंक्शन दिया है जी इसका इनवर्स है। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं, हमें ये लिमिट निकालनी है। देखिए जैसे हम इस लिमिट को चेक करेंगे तो हमें g1 और g'1 की जरूरत पड़ेगी। ठीक है, तो हम सबसे पहले g1 और g'1 निकालने की कोशिश करते हैं और वो देखिए कैसे निकालेगा, क्योंकि देखिए हम इस फंक्शन का इनवर्स तो निकाल नहीं सकते, और इनवर्स निकाल नहीं सकते तो हम क्या करेंगे, फिर हम प्रॉपर्टीज यूज करके और इसका g'1 की वैल्यू और g''1 की वैल्यू उससे निकालेंगे। g''1 भी जरूरत पड़ेगी क्योंकि जब इसको डिफ्रेंशिएशन करेंगे, जब LH rule लगाएंगे तो g''1 भी चाहिए होगा। सो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि f of 1 कितना होगा, क्योंकि f of 1 से ही हमें g of 1 का आइडिया लगेगा। तो f1 की बात करें, हम इधर लिख लेते हैं। देखिए f of 1 की वैल्यू आएगी हमारी, इसके अंदर 1 पुट किया तो 3 - 3 0, e to the power 0 हो गया 1, 10 log 1 की वैल्यू 0 और यहाँ 1 पुट करेंगे tan inverse 0 की वैल्यू भी 0, तो f of 1 की वैल्यू 1 आ जाएगी। और देखिए f of 1 की वैल्यू 1 आ रही है और g उसका इनवर्स है, तो f inverse 1 की बात करें तो g of 1 की वैल्यू भी मेरी कितनी आ जाएगी, 1 आ जाएगी। ठीक है, अब हमें जरूरत पड़ने वाली है किसकी, आगे अब हमें जरूरत पड़ेगी यहाँ पर जी, जब हम g dash 1 निकालेंगे तो हमें f dash की जरूरत पड़ेगी, तो इसको डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं, देखते हैं बच्चों कितना आएगा। तो f dash x आएगा मेरे पास में, f dash x will be equal to, इसका डिफ्रेंशिएशन आएगा 3 time e to the power 3x minus 3, इसका डिफ्रेंशिएशन आएगा 1 बाई एक्स, और tan inverse x का डिफ्रेंशिएशन आएगा 1 अपॉन 1 प्लस x minus 1 का होल स्क्वायर, और ऊपर आएगा 1। तो यहां से देखिए बच्चों f dash 1 मिल जाएगा हमें, और f dash 1 की वैल्यू कितनी आ रही है, तो f dash 1 आ जाएगा हमारा अगेन यहाँ 1 पुट किया तो ये होगा 3, यहाँ पर 1 4, यहाँ 1 पुट किया तो ये भी 1, तो एफ डैश 1 की वैल्यू आएगी 5। अब देखिए इससे हम जी डैश 1 कैसे निकालेंगे बच्चों, ये बहुत अच्छी चीज है। जी डैश 1 निकालने के लिए हम यूज करेंगे प्रॉपर्टी की अगर जी इसका इनवर्स है तो जी ऑफ एफ एक्स आपका कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। G of f of x, अगर जी एफ का इनवर्स है तो g of f of x will be equal to x। इसको डिफ्रेंशिएट किया बोथ साइड तो मिलेगा g dash f x into f dash x will be equal to 1। हमें जी डैश 1 चाहिए, मीन्स हमें यहाँ पर 1 चाहिए, और एफ ऑफ एक्स की वैल्यू 1 कब होगी, जब x की वैल्यू भी 1 होगी। तो यहाँ पर आ जाएगा एफ डैश 1 जिसकी वैल्यू 5 दे रखी है, that will be equal to 1। तो जी डैश 1 की वैल्यू कितनी आ गई, 1/5। क्लियर है? वैसे भी आपको यहाँ से आइडिया लग जाना चाहिए था कि 1/5 आएगी, क्योंकि इसलिए वो 5 दिया वहां मल्टीप्लीकेशन में। चलिए आगे बात करते हैं जी डबल डैश 1, क्योंकि उसकी भी जरूरत पड़ने वाली है, उसके लिए हमें एफ डबल डैश चाहिए होगा। तो इसको एक बार फिर से डिफ्रेंशिएट करते हैं एफ डबल डैश एक्स। तो यहाँ पर इस बार आएगा देखो 9 into e to the power 3x minus 3 minus 1 upon x square. इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो देखिए सबसे पहले इसका डिफ्रेंशिएशन होगा किसका, 1 अपॉन 1 प्लस एक्स माइनस 1 का होल स्क्वायर। ठीक है, तो सबसे पहले 1 बाई टी का डिफ्रेंशिएशन होगा, so there will be minus 1 upon 1 plus x minus 1 का होल स्क्वायर। इसका डिफ्रेंशिएशन हो गया। अब डिफ्रेंशिएशन किसका होगा, अब नीचे वाले का डिफ्रेंशिएशन होगा और उसका डिफ्रेंशिएशन आएगा 2 टाइम x minus 1 और फिर x का होगा जो 1 हो जाएगा। इसमें देखो बच्चों 1 पुट करते हैं तो f double dash 1 कितना आ रहा है, f double dash 1 की वैल्यू आएगी, इसमें पुट करेंगे तो ये बन जाएगा अगेन 1, सो 9 माइनस 1, और यहाँ पर देखो 1 पुट करेंगे तो ये तो 1 माइनस 1 0 बन जाएगा और यहाँ से आ जाएगा आपका माइनस का x की वैल्यू 1 पुट की ना हमने, ठीक है ना, तो x minus 1 का होल स्क्वायर। इसमें हमने थोड़ी सी कुछ गड़बड़ की है, 1 upon 1 plus tan inverse x minus 1 का differentiation 1 upon 1 plus x minus 1 का होल स्क्वायर और इंटू उसका 1 हो गया। ठीक है, तो इसमें देखिए x minus 1 actually ऊपर भी आ रहा है, ठीक है, और 1 पुट, तो इसको एक बार हम इस तरीके से ना करके, क्योंकि इसमें मेरे को लग रहा है कुछ गड़बड़ हो सकती है, ठीक है, तो इसको एक बार सॉल्व कर लेते हैं। इसको सॉल्व करेंगे तो ये बनेगा 1 प्लस एक्स स्क्वायर और साथ में कितना आएगा माइनस 2x और प्लस 1, सो माइनस 2x तो चलिए बच्चों आगे बात करते हैं कि f double dash 1 की वैल्यू कितनी होगी, क्योंकि हमें g double dash 1 भी चाहिए होगा, तो उसके लिए हमें f double dash x चाहिए होगा। तो इसको डिफ्रेंशिएशन किया f double dash x, वो आएगा देखो 9 into e to the power 3x minus 3 minus 1 upon x square, और इसके डिफ्रेंशिएशन में पहले होगा 1 अपॉन टी का differentiation, there will be 1 upon 1 plus x minus 1 का होल स्क्वायर का स्क्वायर, और फिर x minus 1 का differentiation, so there will be x minus 1 into 2, 2 time. इसमें आपको क्या करना है, 1 पुट करना है। तो देखिए यहाँ 1 पुट करेंगे तो 9, यहाँ 1 पुट करेंगे तो 1, और यहाँ 1 पुट करेंगे तो हो जाएगा 0। तो f double dash 1 की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, f double dash 1 की वैल्यू 0। अब देखिए f double dash 1 की वैल्यू 0 आ गई, तो अब हमें इसकी जरूरत नहीं, इसको मिटा देते हैं देखो, ठीक है। और आगे बात करते हैं किसके बारे में, आगे बात करते हैं g double dash x के बारे में, ठीक है। g double dash 1 की वैल्यू कितनी होगी, तो देखिए निकालते हैं। देखिए g double dash 1 कितना आ रहा है देखो बच्चों, उसके लिए क्या करेंगे, फिर से वही प्रॉपर्टी यूज करेंगे जो पहले की थी, g of f of x will be equal to x। इसको पहली बार डिफ्रेंशिएशन किया, अगले पेज पे आ जाते हैं देखो थोड़ा सा अच्छा रहेगा। इसको डिफ्रेंशिएशन किया पहली बार तो ये मिलेगा देखो g dash f of x into f dash x will be equal to 1। इसको नीचे ले आते हैं ताकि प्रोडक्ट रूल ना यूज करना पड़े। F of x will be equal to 1 upon f dash x। चलिए फिर से इसको डिफ्रेंशिएट किया, g double dash x, so g double dash f of x, chain rule लगाया, f dash x will be equal to, इधर डिफ्रेंशिएशन करेंगे, पहले होगा 1 अपॉन टी का, so minus 1 upon f dash x का होल स्क्वायर और into f double dash x। इसमें x को 1 पुट किया तो देखिए g double dash 1 बन जाएगा ये, f dash 1 जिसकी वैल्यू 5 थी, f double dash 1 जिसकी वैल्यू कितनी थी 8 थी, तो ये 8 आई थी हमारे पास, सो माइनस 8 और divide by f dash x, f dash 1 की वैल्यू 5 थी, सो there will be 25। तो यहां से मेरे को g double dash 1 की वैल्यू मिल जाएगी, that will be equal to minus 8 upon 125। तो ये मेरे पास में सारी वैल्यूज आ चुकी है। अब देखिए मेरे को क्या करना है, मेरे को लिमिट निकालनी है, और देखिए कौन सी लिमिट निकालनी है, ये लिमिट निकालनी है, तो इसको यहाँ लिख लेते हैं, limit x tending to 1 Limit x tending to 1 x to the power 5 minus 5 time g x into g dash x, इसी के लिए हमने ये सारी माथा फोड़ी की अभी तक, sine time x minus 1, ठीक है, बस equal to p by q है तो फिर p और q निकालना है हमें। चलिए करते हैं बात, हमें ये लिमिट निकालनी है तो देखिए कैसे निकालेंगे। X की power 5 minus 5 g x g dash x, x को 1 पुट किया तो ये बनेगा देखिए 1 माइनस 5 इंटू जी 1 की value 1, so 1 minus 5 g dash 1 1 upon 5, तो 5 से 5 कट जाएगा, सो 1 माइनस 1 0 बाई 0 फॉर्म है तो LH rule का यूज किया, so 5 time x to the power 4 minus इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे, सो 5 जी डैश एक्स का होल स्क्वायर माइनस 5 उसका करेंगे, so g x into g double dash x और डिवाइड बाई साइन का किया cos x minus 1। अब देखिए x को 1 पुट किया तो ये बनेगा 5 माइनस, यहां पर भी बनेगा 5 g dash 1 का होल स्क्वायर, जी डैश 1 कितना था बच्चों 1 बाई 5, तो ये बना 1 अपॉन 25 माइनस 5 जी ऑफ 1 की वैल्यू 1 और जी डबल डैश 1 की वैल्यू माइनस 8 बाई 5, सो ये बनेगा 8 अपॉन 125 और डिवाइड बाई कॉस, साइन का डिफ्रेंशिएशन कॉस होता है और इसकी वैल्यू कॉस 0 की वैल्यू 1, तो ये आ गया 1। इसको सॉल्व किया बच्चों, देखिए कितना आ रहा है 125, यहाँ पर आएगा 625। अच्छा चाहो तो एक 5 को काट दो, ये 25 टाइम कट जाएगा, ठीक है, इसको 25 रहने दो, तो ये बनेगा 125, ठीक है, यहाँ पर रहेगा माइनस 5 और यहाँ पर रहेगा प्लस 8, तो कितना आ रहा है बच्चों 125 माइनस 5 प्लस 8, यही आ रहा है। एक बार चेक कर लो कैलकुलेशन, बिल्कुल सही है, यही लग रहा है। 5 g1 की वैल्यू 1, g double dash 1 की वैल्यू माइनस 8 अपॉन 125, एक 5 को काट दिया तो यहाँ बचा 8, यहाँ 5 और 25 इंटू 5 125, यही लग रहा है। 125 प्लस this, तो ये बनेगा आपका पास में कितना, अच्छा नीचे 25 है, ऊपर बन गया आपके पास में 128 और नीचे बचेगा 25, तो ये आपका आंसर होगा। और ये दे रखा है आपको P और Q, और P और Q को प्राइम है, मीन्स इन दोनों का आपस में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, जो हमें दिखाई दे रहा है कि 128 और 25 का कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होगा। और अगर नहीं है तो P की वैल्यू हो गई 128 और Q की वैल्यू हो गई 25। आते हैं अपने ऑप्शंस की तरफ, देखते हैं क्या है। देखिए P 128 तो पहला ऑप्शन सही होगा बच्चों आपका, और Q 25 तो आपका फोर्थ ऑप्शन सही होगा। आपको सही विकल्प चुनने हैं तो पहला और चौथा ऑप्शन आपका सही होगा। थोड़ा सा क्वेश्चन बड़ा था, ध्यान से कीजिए। चलिए आगे बात करते हैं next question, that is question number 2 देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर 2 के अंदर आपको ये वेक्टर दिया गया है और बताना है कि कौन से ऑप्शन सही है। सो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले तो इसको सॉल्व करते हैं। देखिए क्या है, ABC unit vector है तो उसको ओपन करेंगे तो mod a square plus mod b square plus 2 time a dot b। इसको सॉल्व किया, mod b square plus mod c square plus 2 time b dot c, और इसको सॉल्व किया c minus ए का होल स्क्वायर, तो ये बना आपका mod c square plus mod a square minus 2 c dot a, और इसकी वैल्यू दे रखी है आपको 9। आते हैं वापस, देखिए 1 2 3 4 5 6 सबको इधर ले आते हैं तो ये बन जाएगा 3 minus 2 time a dot b minus 2 time b dot c और plus 2 time a dot c will be equal to 0। 3 को वापस लिख सकते हो, देखो mod a square plus mod b square plus mod c square, तो ये बन जाएगा अब आपका कितना, मॉड ए और सी देखिए सेम साइन के हैं और बी ऑपोजिट साइन का रहेगा। क्यों? क्योंकि आपको ए इंटू सी तो पॉजिटिव चाहिए और बी के साथ में ए और सी का कैसा चाहिए, नेगेटिव चाहिए, तो ये बनेगा ये, तो यहां से आपको मिलेगा a plus c will be equal to b vector, that is the equation number 1। अब आते हैं अपने क्वेश्चंस पे। तो देखिए पहला ऑप्शन है कि इसका मॉडुलस कितना होगा, तो देखिए 2a plus 2c minus 2b तो हो जाएगा 0। इसको दो पार्ट में ब्रेक कर दें अगर, 2a plus 2c minus 2b, ये तो कितना हो गया 0, प्लस क्या बच जाएगा 5 टाइम c, तो इसकी वैल्यू 0 है, ठीक है, तो 5c का मॉडुलस चाहिए जो क्या क्योंकि c unit vector है तो इसकी वैल्यू 5 आ जाएगी। That means आपका पहला ऑप्शन क्या हो गया, सही हो गया। इसके अलावा angle between vector A and B, देखिए ए और बी के बीच में वेक्टर एंगल निकालना है तो A minus B will be equal to कितना है, माइनस सी। स्क्वायरिंग कर दिया तो 1 plus 1 minus 2 time A dot B will be equal to C vector का मॉडुलस that is 1। तो यहां से ए डॉट बी की वैल्यू आएगी हमारे पास में 1/2 mod A mod B 1 1 into cos theta, मान लेते हैं कि बीच का एंगल कॉस थीटा है, so that will be equal to 1/2। इसका मतलब ए और बी के बीच का जो एंगल होगा वो कितना होगा, 60 डिग्री, और ऐसा आपका ऑप्शन नंबर 3 है जो कि सही है। ठीक है बच्चों, सिंपल था थोड़ा सा, बस यहाँ पर इस स्टेप पर आपको इस तरीके से जाना था। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 3, देखिए क्या है।
क्वेश्चन नंबर 3 के अंदर आपसे पूछा है कि ये इक्वेशन है आपके सामने जो ऊपर दी गई है, ये रिप्रेजेंट कर रही है family of the plane and a member of this family containing the line intersection of the plane this and this is given by this. ABC natural number है तो इसकी minimum value can not be, ध्यान से देखिएगा can not be, इसकी मिनिमम वैल्यू क्या नहीं हो सकती है। चलिए बात करते हैं, पहले तो इस प्लेन को लिखते हैं। तो ए का कोएफिशिएंट कितना है बच्चों, x plus 2y plus 3z minus 5 time a, और साथ में कितना आएगा y का कोएफिशिएंट, b का कोएफिशिएंट, b का कोएफिशिएंट आएगा हमारे सामने 2x minus 3y plus z plus 4 into b। ये फैमिली को रिप्रेजेंट कर रहा है। P1 plus lambda P2 equal to 0, A को डिवाइड करके b by ए को लैम्डा मान सकते हैं। तो देखते हैं कि कितना आएगा यहाँ से। अच्छा, यहाँ से करना क्या हमें, देखो this represent the family of the plane and a member of this family containing the line of intersection. तो देखिए इन दोनों के लाइन ऑफ इंटरसेक्शन से पास होने वाला जो प्लेन होगा उसके डायरेक्शन रेशियोज क्या होंगे, आई जे के दोनों के परपेंडिकुलर होगा। तो यहाँ पर आएगा आपके पास में 1 2 3, यहाँ पर है 2 माइनस 3 और 1। तो देखते हैं कितना आएगा, 2 plus 9, so there will be 10 I cap, 2 plus 9 11 I cap minus j 1 minus 6 minus 5, so plus 5 j cap, और यहां से कितना आएगा minus 3 minus 4, so there will be minus 7 k cap. तो उसके डायरेक्शन रेशियो होंगे 11 5 और माइनस 7। इसके अलावा आपको एक पॉइंट भी चाहिए, तो एक काम करते हैं, पॉइंट के लिए दोनों को z को 0 पुट करते हैं, तो x plus 2y की वैल्यू 5 आ जाएगी और 2x minus 3y, एक पॉइंट चाहिए बस किसी भी एक प्लेन पे, तो z को 0 मान लिया, that will be equal to minus 4। दोनों को सॉल्व किया, इसको मल्टीप्लाई कर दिया 2 से, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया तो 4 4 प्लस 3 7y और 10 प्लस 4 14, तो यहाँ से y की वैल्यू 2 आ गई। Y की वैल्यू 2 पुट करेंगे तो x आ जाएगा 1, तो ये तो वेक्टर हो गया और पॉइंट आ जाएगा 1, 2, 0। ठीक है, ऐसे ही आपको क्या करना है, जो दूसरे वाला जो फैमिली ऑफ the plane है, जो दूसरे जो दो प्लेन दे रखे हैं आपको, ठीक है ना, वहां से भी आपको क्या करना है, वहां से भी आपको एक वेक्टर निकालना है और एक पॉइंट देखना है कि उनके ऊपर क्या होगा।
तो उस पर भी देखो पुट करो, पहले पॉइंट निकाल लो चाहो तो। Z को 0 पुट किया तो x plus Y 3 और 2x plus y is 4, तो मेरे हिसाब से यही पॉइंट आएगा, सेटिस्फाई कर रहा है। देखो 1 प्लस 2 3 हो गया, उधर 2 प्लस 2 4 हो गया, बिल्कुल दूसरे वाले पे भी पॉइंट तो यही आएगा जैसे सॉल्व करोगे 1 2, 0। वेक्टर निकाल लेते हैं, देखो आई जे के कितना आ रहा है 1 1 1 और उधर से आएगा 2 1 -1। देखिए -1 -1 -2 i cap -1 -1, इसको देखा -1 -2 -3, सो +3 j cap, और इसको और इसको देखा तो ये और ये गया 1 -2 that is minus k cap. तो ये वेक्टर आ गया आपका, और ये पॉइंट इधर से ये वेक्टर और ये पॉइंट। अब देखिए आपको क्या करना है, इनको containing the intersection of the line of intersection of plane this and this is given by this. इसको कंटेन करने वाला जो प्लेन है वो ये है, और इनको कंटेन करने वाला प्लेन अगर ये है तो उस प्लेन के जो डायरेक्शन रेशियो होंगे वो क्या होंगे, इन दोनों के परपेंडिकुलर होंगे और वो 1, 2, 0 से पास करेगा। तो फिर से देखिए ये जो दो वेक्टर्स आए हैं इनके परपेंडिकुलर का निकालते हैं। सो आई जे के यहां से मिलेगा आपको 11 5 -7 और यहां से मिलेगा आपको -2 3 और -1। देखिए बच्चों कितना आ रहा है, यहां से आएगा 5 plus 21 -5 plus 21, so there will be 16 i cap. J कितना आएगा देखो -11 plus 14, so there will be +3, so ये बनेगा -3, -11 प्लस -11 -14, ध्यान से देखो, हाँ -11 -14 आएगा, सो 14 और 11 25, तो माइनस का 25 बन जाएगा, प्लस का 25 जे कैप। के का कोएफिशिएंट देखो 33 माइनस प्लस 10, सो 33 प्लस 10 कितना होगा, 33 प्लस 10 होगा 43 के कैप। तो ये उसके डायरेक्शन रेशियो होंगे 16 25 और 43, और वो 1, 2, 0 से पास कर रहा है। तो देखिए वेक्टर आ जाएगा 16x plus plane 25y plus 43z will be equal to कितना आएगा, d कितना आएगा 16 प्लस 25 और 16 प्लस 25 नहीं 50, 16 प्लस 50 हो जाएगा आपका 64। ठीक है, इसको इधर ले आए तो ये हो जाएगा माइनस का will be equal to 0। आपको इन सबका सम करना है तो इनका सम कितना आ रहा है देखो बच्चों, 16 प्लस 25 प्लस 43 और माइनस 64 कितना आएगा, 5 प्लस 3 8 और 8 प्लस 6 5 प्लस 3 8, 8 प्लस 6 4, और यहाँ से कितना आएगा, यहाँ से आएगा, अच्छा ये 66 है, 64 नहीं, कितना है 66, तो हाँ यहाँ से कितना आएगा 4, इसके अलावा यहाँ से कितना आएगा 4 5 6 1 7 और 184 माइनस 66 कितना आएगा बच्चों, 18 आएगा। तो a plus b plus c plus d की वैल्यू 18 आ रही है, तो इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी आपकी, 18 होगी। तो मिनिमम वैल्यू क्या नहीं होगी, तो 9 नहीं होगी कभी भी, 6 नहीं होगी कभी भी, और 3 नहीं होगी कभी भी, क्योंकि मिनिमम वैल्यू 18 आएगी। तो पहला, दूसरा और तीसरा, ये तीनों ऑप्शन हमारे क्या है यहाँ पर सही ऑप्शन है। इस तरीके से इसका जो सही आंसर होगा हमारा वो कौन सा हो जाएगा, वो आपके फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, ये तीनों ऑप्शन आपके सही आंसर हो जाएंगे। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 4। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर 4 में आपको दिया है कि if the tangents to the parabola this intersect the ellipse this, इसकी टेंजेंट इसको इंटरसेक्ट कर रही है at A and B, and the locus of the point of intersection of the tangent at A and B is conic C, then आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो देखिए tangents to the parabola intersect the ellipse this at A and B। देखिए ये कोई एक एलिप्स है आपका इस टाइप वाला, ठीक है, उस पैराबोला की कोई टेंजेंट्स है जो इसको इंटरसेक्ट कर रही है, ठीक है ना, इस तरीके से दो पॉइंट्स पर, ठीक है, ए और बी पर इंटरसेक्ट कर रही है इसको, पॉइंट ए और पॉइंट बी पर, ठीक है। If the tangents to the parabola y square equal to 4x intersect the ellipse this at A and B and the locus of the point of intersection of the tangent at A and B is the conic C, ठीक है ना। इन टेंजेंट्स का जो इंटरसेक्शन पॉइंट होगा किनका, A और B के ऊपर जो, अच्छा इसका एक डायग्राम देखो ऐसा नहीं बनेगा, थोड़ा सा अलग बनेगा आपका। कैसे, if tangent to the parabola y square equal to 4x, y square equal to 4x की कोई टेंजेंट है जो इसको दो पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट कर रही है, मींस इसको तो आपको इस तरीके से एक कोई टेंजेंट है जो दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है, और ये इस पैराबोला की टेंजेंट है और इसके जो पॉइंट्स ऑफ इंटरसेक्शन है, ठीक है ना, उसका जो लोकस है ना वो C होगा आपका। तो इसका आपको लोकस चाहिए h, k, ये है आपके पास में a और ये है b। तो सबसे पहले तो देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर h, k से AB की इक्वेशन निकालेंगे और वो होगी इस इलिप्स के रेस्पेक्ट में कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट, जिसकी इक्वेशन होगी t equal to 0। तो हमें मिलेगा hx by 4 plus ky by 9 will be equal to 1। अब ये जो है आपके पास में उस पैराबोला की टेंजेंट है, तो उसमें कंडीशन ऑफ टेंजेंसी लगाएंगे तो वहां से देखिए हमें क्या मिलेगा, वहां से हमें इस c का लोकस मिल जाएगा। तो देखते हैं कि कंडीशन ऑफ टेंजेंसी क्या होगा। सो k y by 9 को इधर ही रखा और इसको ले गए दूसरी side, minus h x divide by 4 और प्लस 1, 9 बाई के से मल्टीप्लाई कर दिए तो हमें इक्वेशन मिलेगी। देखो y will be equal to 9 by 4 number h by k constant और बाहर माइनस साइन और साथ में x, इधर भी आएगा 9 by k plus 9 by k। ये आ जाएगी आपके पास में equation of this chord of contact. ये उस पैराबोला की टेंजेंट है, so c equal to a by m होती है कंडीशन ऑफ टेंजेंसी, इसमें वैल्यू पुट की, c है आपका 9 बाई के, a की वैल्यू है 1 और m line की स्लोप है यहाँ पर देखो, यहाँ से दिखेगी आपको c equal to a by m, so ये बनेगा माइनस का 9h divide by 4k। तो देखिए फिर से आपको एक पैराबोला मिलेगा और इस बार पैराबोला मिल रहा है आपको कितना, y square will be equal to minus का 81 बाई 4 इंटू एक्स। तो ये पैराबोला आ रहा है। तो ये आपका क्या है, पॉइंट C का लोकस होगा जो कॉनिक C आपको दिया गया है। अब आपको क्या बताना है, length of the latus rectum of the conic C, तो वो होगी 81 बाई 4 और आपका सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। साथ में ही आपको दे रखा है कॉमन टेंजेंट्स कितनी होगी, तो देखो बच्चों इसका डायग्राम होगा y square equal to 4x का ऐसा, और y square equal to minus जो होता है उसका डायग्राम होता है ऐसा। तो दोनों के बीच में कॉमन टेंजेंट एक ही हो सकती है, वो ये वाली। क्यों? क्योंकि इधर से जो ड्रॉ करोगे तो वो इसको कट कर जाएगी, इधर से जो ड्रॉ करोगे वो इसको कट कर जाएगी। So number of common tangent कितनी होगी दोनों के बीच में, सिर्फ एक होगी। तो आपका दूसरा और तीसरा ऑप्शन क्या है, सही है। ठीक है, चलिए आगे बात करें तो नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 5, और क्वेश्चन नंबर 5 क्या है देखिए, इंटीग्रेशन से। देखो बच्चों I am equal to दे रखा है ये, then which of the following holds good, कौन सा अच्छा लग रहा है, कौन सा सही है, उसके बारे में बताना है। देखिए सबसे पहले तो जब भी डेफिनेट आता है तो हम प्रॉपर्टी लगाते हैं, और सबसे अच्छी प्रॉपर्टी हमें कौन सी लगती है, किंग्स रूल। किंग्स रूल में क्या करते हैं, x को रिप्लेस कर देते हैं a plus b minus x से। वैसे जरूरी नहीं यही लगाएं, बट ज्यादातर हम ये लगाते हैं क्योंकि इससे आंसर हमारा जल्दी आता है। 0 से पाई L N of ये बन जाएगा 1 plus 2m cos x plus m square into d x। अब क्या करेंगे, दोनों को ऐड कर देते हैं, 2 time I m, limit same है दोनों की, 0 से pi, ln log a plus log b multiply हो जाएगा, तो हमें मिलेगा 1 प्लस m square का whole square minus 4m square और साथ में आएगा cos square x into d x। देखिए देखिए बच्चों क्या मिल रहा है, कुछ अच्छा मिला। इसको ओपन करते हैं, देखते हैं, देखें तो यहां से आएगा m की पावर 4 0 से पाई ln 1 तो प्रेजेंट था तो 1 यहां भी आ जाएगा, m की power 4 plus 2m square minus 4m square, तो प्लस 2m square common आ जाएगा, तो ये बनेगा 1 माइनस 2 cos square x, और 1 माइनस 2 cos square x को क्या लिख सकते हो, cos 2x लिख सकते हो, और इंटू dx। इसके अंदर देखो फिर से अगर मैं 2x को t put करता हूं तो वापस देखिए मेरे पास में जैसे उधर cos x है ना, तो इधर भी cos x में आ जाएगा, क्योंकि वेरिएबल टर्म cos x ही है आपकी, m तो आपका क्या है कांस्टेंट, तो 2x को t मान लिया तो 2dx कितना आ जाएगा, dt बन जाएगा। तो देखिए हमें क्या मिल रहा है, देखिए यहां से हमें मिलेगा 2 time I m, I of m will be equal to, देखिए कितना आ रहा है, लिमिट हो जाएगी जब x 0 होगा तो इसकी लिमिट भी 0 होगी, जब आपके सामने ये पाई होगा तो इसकी लिमिट हो जाएगी 2 पाई, और ये बन जाएगा हमारा ln 1 plus m to the power 4 plus 2m square into cos t into 2 dt। तो 2 को बाहर लेते यहाँ पर। अब देखिए इसके अंदर क्वीन रूल लगाते हैं। क्वीन रूल क्या होता है, लिमिट को आधी करने वाला, लेकिन वो हम तब लगा सकते हैं जब इसके अंदर क्या करें, जब आप क्या पुट करें, 2a minus x put करें, ठीक है, और वो आपके सामने क्या बन जाए, सेम फंक्शन बन जाए। तो बिल्कुल फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर cos 360 minus theta cos theta ही होता है, तो जैसे आप पुट करोगे तो वो आ जाएगा। तो इसमें क्या करते हैं, इसको डबल कर देते हैं, तो यहां से आपको क्या मिल जाता है, I m will be equal to 4 time, एक 2 तो कट जाएगा पहले वाला तो, लेकिन एक 2 वापस आ जाएगा, 0 से पाई, और यहां पर आपके पास में कितना आ जाएगा, इसकी वैल्यू हो जाएगी आपकी ln 1 plus m की पावर 4 और 2m square cos t, और साथ में देखिए इसमें किंग रूल और लगा देते हैं तो ये बन जाएगा -2m square cos, और वेरिएबल को भी रिप्लेस कर दो t को x से, क्यों वेरिएबल चेंज करने से डेफिनेट इंटीग्रेशन चेंज नहीं होता है। तो देखो बच्चों ये I am अगर था तो ये बन गया आपका 2 टाइम I am square. कैसे? क्योंकि अगर मैं उसको इस इंटीग्रेशन में m को अगर m square से रिप्लेस कर दूं तो मेरे पास ये आ जाता है, इसका मतलब मैं I am को लिख सकता हूं 2 टाइम I am square. इसमें अगर I1 की बात करें तो m को 1 पुट करेंगे तो यहां से बनेगा 2 I1 will be equal to 2 time I1, तो I1 की वैल्यू तो आने वाली है बच्चों 0, जो आपको दे रखा है कि पहला ऑप्शन I1 कितना होगा 0। 3 और 9 का रेशियो निकालना है तो m को 3 पुट किया तो यहां पर आएगा I3 equal to 2 time I9, ठीक है, 2 टाइम I9। तो I9 by I3 का जो रेशियो आ रहा है हमारे पास, ठीक है, हमने कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं की, एक बार चेक करो, 2 टाइम IM, ठीक है, ये किया, dx की वैल्यू कितनी आएगी बच्चों, dt by 2 आएगी। देखिए हमने यहाँ पर ये गड़बड़ कर दी थी, यहाँ पर 1 बाई 2 आएगा, ठीक है, तो ये 2 ऊपर नहीं, ये 2 तो नीचे आएगा, और फिर जो ये 2 आएगा तो इधर वाला 2 रहेगा, ये कट जाएगा, ठीक है, तो 2 इधर आएगा, इस साइड में नहीं आएगा, 2 यहाँ पर, ठीक है, तो 2 time I3 will be equal to I9, तो यहाँ से I9 by I3 का रेशियो आएगा आपका कितना, that will be equal to 2, जो कि आपका सही आंसर है, थर्ड भी सही होगा, ठीक है, तो पहला और तीसरा ये दोनों ऑप्शन सही है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं next question, that is question number 6। देखिए क्या है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 6 में आपको दिया है कि f x भी डिक्रीजिंग फंक्शन, ध्यान से देखना डिक्रीजिंग फंक्शन, ठीक है, for all x and ellipse this. तो ये मेजर एक्सिस के लिए k की वैल्यू क्या होगी अगर x axis major axis हो और साथ में y axis अगर मेजर एक्सिस हो तो k की वैल्यू क्या होगी। तो देखो बच्चों, x axis major axis तब होगी जब f of k square plus 2k plus 5 क्या हो जाए, बड़ा हो जाए किससे, f of k plus 11 से। और देखिए अगर f decreasing function है, इसीलिए मैंने वहां पर लिखा था डिक्रीजिंग, तो इनइक्वलिटी चेंज हो जाएगी। ये हम किसके लिए कर रहे हैं, x axis के लिए कर रहे हैं, ठीक है। तो हमें मिलेगा k square plus 2k plus 5 will be less than k plus 11। कितना आ रहा है, k square plus k और minus 6 will be less than 0, k plus 3 into k minus 2 will be less than 0। तो k की वैल्यू आ जाएगी -3 से 2, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव, तो k लाई करेगा आपका नेगेटिव चाहिए तो -3 से 2 के बीच, इसलिए आपका जो पहला ऑप्शन होगा यहाँ पर वो क्या होगा, सही होगा। और अगर एक्स एक्सिस के लिए पहला हो रहा है तो सीधी सी बात है कि वाई एक्सिस में उल्टा होगा और उसके अंदर आपका फिर चौथा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपके सारे मल्टीपल करेक्ट क्वेश्चन सॉल्व हो चुके हैं। ठीक है, चलिए बच्चों आगे बात करते हैं इंटीजर टाइप क्वेश्चंस के बारे में। तो इंटीजर टाइप के अंदर देखिए हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है इंटीग्रेशन से। तो सबसे पहले तो देखिए ये ग्रेटेस्ट इंटीजर है तो इस 3 को आप बाहर निकाल सकते हो, क्योंकि ग्रेटेस्ट की प्रॉपर्टी होती है कि कोई भी अगर इंटीजर होता है तो उसको आप बाहर निकाल सकते हैं। प्लस 0 से 6n greatest integer of x by 6। देखिए दो बार ग्रेटेस्ट इंटीजर है तो इसको ब्रेक ध्यान से करना है। ये जो लिमिट होती है आपकी ये किसकी होती है, ये x की लिमिट होती है। तो देखिए पहले वाला तो सीधा इंटीग्रेट हो जाएगा, 3x उसमें लिमिट पुट कर दी और वो हो जाएगा आपका 0 से 6n। Plus इसमें देखो कैसे करेंगे, पहले n को 1 मानते हैं तो n को 1 मानेंगे तो ये इंटीग्रेशन जाएगा 0 से 1। और देखो इसमें जब आप 0 से 1 तक की वैल्यूज पुट करोगे, ठीक है, 0 से 1 जब जाओगे n तो ऊपर जाएगा 6 तक, तो 0 से 6 तक ये आपको आंसर देगा 1 2 3 4 5 तक देगा मैक्सिमम, लेकिन उसके बाहर भी एक ग्रेटेस्ट इंटीजर है और डिवाइड में 6 है तो ये पहला नंबर आपका 0 हो जाएगा। प्लस n की वैल्यू 2 पुट की, 6 से 12, इस बार ये 6 से लेकर के 11 तक जाएगा ग्रेटेस्ट इंटीजर, और उसको 6 से डिवाइड करोगे तो 1 पॉइंट समथिंग आएगा, तो इस बार ये बनेगा 1। ऐसे ही आगे आएगा आपके सामने 2 dx 12 से लेकर के 18 के बीच, और लास्ट में चलते चलते लास्ट में जब आएंगे आप तो जैसा आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, कि जब आपकी अपर लिमिट 12 है तो 1 आ रहा है, 18 है तो 2 आ रहा है, तो जब आपके पास में 6n होगा तो n - 1 आएगा और लिमिट चलेगी आपकी कहां से कहां तक, ऊपर तो 6n और नीचे आ जाएगा 6n, 6 के डिफरेंस में चलेगी -6 और इंटू dx। देखिए इसको जब आप इंटीग्रेट करेंगे तो इंटीग्रेशन के बाद में सब जगह पे x आएगा और जो limit upper limit minus lower limit के डिफरेंस की बात करें तो 6 आएगा, तो ये तो बन गया 18n और उन सब में से मैंने 6 को कॉमन ले लिया तो पहली बार में 0, फिर 1, फिर 2, फिर 3 और अप टू n-1। मैंने इंटीग्रेशन भी कर दिया है और लिमिट भी पुट कर दी है, सब जगह पर upper limit minus lower limit 6 आएगी, तो बाहर लिख दिया 6। कितना आ रहा है 18n plus 6 into n into n minus 1, n minus 1 divide by 2, तो ये आ जाएगा आपका कितना 3n square और साथ में -3n plus 18n, there will be 15n, तो 3 कॉमन, n common और n plus 5। हमें निकालना क्या है यहाँ पर, हमें निकालना है I10 divide by I5। तो देखिए I10 के लिए n को 10 पुट करेंगे तो ये हो जाएगा आपका 10, 3 बाहर प्रेजेंट और n plus 5 हो जाएगा 15 डिवाइड बाई 5 के लिए 5 पुट करेंगे, 3 इंटू 5 और 5 प्लस 5 कितना हो जाएगा 10। तो देखो ये 10 से 10 गया और 15 से 15 गया और आपका आंसर हो गया 0 3। ये आपका क्या है, सही आंसर है। क्लियर है बच्चों? थोड़ा सा ध्यान से करें, है ना, ग्रेटेस्ट है साथ में, ग्रेटेस्ट का ध्यान रखिए, इज्जत देनी चाहिए इनको। ग्रेटेस्ट मॉडुलस जब क्वेश्चन में आ जाते हैं तो इनको इज्जत अच्छे से मिलनी चाहिए। देखिए A B C and L M N are two sets of unit vector such that A B C equal to 1 and L makes equal angle of 60 degree with vector A and B. M is equally inclined to B and C at an angle 45 degree and N is equally inclined to the three vectors A, B and C. If the volume of the parallelepiped formed by the vector LMN is V, then 1 by V will be equal to this. ये कितना होगा? देखिए LMN unit vectors है तो आप इनको क्या कह सकते हो, x axis, y axis और z axis के करस्पॉन्डिंग, ठीक है, वो मान सकते हो, ठीक है, जिनका सबका मॉडुलस क्या है 1 1 1, या i cap j cap k cap भी मान सकते हैं, ठीक है। चलिए फिर भी देखिए ABC और LMN अगर कोई भी दो वेक्टर सेट है आपके सामने, ठीक है, और उसका अगर आपको क्या करना है, बॉक्स निकालना है ABC और LMN, तो हम सबने एक फॉर्मूला पढ़ा है और वो क्या आएगा, इनका डॉट प्रोडक्ट। और देखिए वो सारी वैल्यूज हमें दी हुई है। सबसे पहले आएगा A dot L। देखिए A का L के साथ L makes equal angle of 60 degree A और B, और A और B के साथ में 60 डिग्री का एंगल है तो L dot A भी 1/2 आएगा और ये भी 1/2 आएगा, और इन दोनों के साथ में 1/2 1/2 का एंगल है तो तीसरा कितना आएगा 1/4 plus 1/4 plus n square equal to 1 होता है, तो n square की वैल्यू कितनी आ जाएगी 1/2 1/2 आ जाएगी, तो उसकी वैल्यू हो जाएगी आपकी 1/√2। ऐसे आपको दूसरे वाला देखना है, m is equally inclined at an angle 45 degree, किसके साथ में, b और c, तो देखिए b और c के साथ में m का डॉट प्रोडक्ट, तो यहाँ 1/√2 आएगा और यहाँ पर 1/√2 आएगा और ये हो जाएगा 0। और ये 0 क्यों हो जाएगा, क्योंकि इस बार आएगा 1/2 plus 1/2 plus L square will be equal to 0, तो इस 1, तो इससे L square की वैल्यू 0 आएगी, ठीक है, तो L square की वैल्यू 0 आ रही है, ठीक है, तो वो कितना हो जाएगा 0।
इसके साथ में फिर तीसरा इक्वली इंक्लाइंड है, तो इक्वली इंक्लाइंड के केस में आप सबको पता होगा 1/√3 1/√3, 1/√3 आता है। ठीक है, चलिए इसको सॉल्व करते हैं। ठीक है, डिटर्मिनेंट को देखते हैं कितना आ रहा है। अच्छा, ABC का बॉक्स तो आपको 1 दे रखा है और LMN का आपको पूछा गया है, तो यही फॉर्मूला होता है LMN का और उसकी वैल्यू 1। तो इसको जो सॉल्व करेंगे ना वही हमारा वॉल्यूम होगा। इसको सॉल्व कर लेते हैं कितना आएगा। देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, 1/√3 को बाहर निकाल लेते हैं, 1/√2 को बाहर निकाल लेते हैं, और ऊपर वाले को जैसा है चाहो तो 1/रूट वहां से भी निकाल लो। तो ऊपर से 1/√2 कॉमन, 1/√2, 1/2 कॉमन और नीचे से 1/√3 कॉमन, तो 1/2√3 कॉमन आ जाएगा। देखिए बच्चों क्या बनेगा, 1/√2, 1/√2 और 1 0 1 1, यहाँ पर आ जाएगा 1 1 1। इसको सॉल्व कर लेते हैं, देखते हैं कितना आ रहा है। ठीक है, चलिए करते हैं बात। सबसे पहले लिया 1/√2, इसके साथ में आएगा 1 - 1 that is 0, पहला तो गया। दूसरे को देखते हैं -1/√2, पहला 0 दूसरा माइनस, यहाँ से आंसर आएगा आपका, देखो कितना आएगा 1/2√3, यहाँ पे लिख रहा हूं मैं 1/2√3, पहला तो हो गया तो 0, दूसरे में आएगा ये 0 ये -1 और एक माइनस साइन वहां पर होता है, तो ये बनेगा +1/√2, और साथ में तीसरे के साथ में आएगा ये 0 और ये -1, तो यहाँ पर बनेगा आपका -1। ठीक है, इसको सॉल्व किया, एलसीएम लिया, सो 1/√6 और ऊपर आ जाएगा आपका 1 - √2। जो वॉल्यूम दे रखा है आपको वो कैसा दे रखा है, 1/v के फॉर्मेट में, तो 1/v कितना आ जाएगा, √6 ऊपर और नीचे आ गया आपका कितना, √2 - 1, 1 - √2। इसको आपको क्या करना है, अच्छा एक बार 2 भी है इसके अंदर, तो ऊपर एक 2 भी रहेगा, इसको रेशनलाइज करना है। इसको रेशनलाइज कर लिया 1 + √2 डिवाइड बाई 1 + √2, तो ये आ जाएगा आपका 2 टाइम और √6 into √2 plus 1 divide by -1। लेकिन आपको करना क्या है, आपको find the value of k। अच्छा ये जो होता है ये किस में होता है, मॉडुलस में होता है, तो इसका जब मॉडुलस लेंगे तो माइनस साइन तो आपका किस में चला जाएगा, प्लस में आ जाएगा, तो ये हो जाएगा 2 टाइम √6 into √2 plus 1, और हमें हमारा आ रहा है ये, और हमें दिया गया है k √6 into √2 plus 1, तो k की जगह पे कितना आ रहा है 2, जो कि आपका सही आंसर है। और ये याद रखिए बच्चों, ये जो फॉर्मूला मैंने यहाँ पे यूज किया है, दो का बॉक्स को जब मल्टीप्लाई करते हैं तो इनका आपस में जितने भी डॉट प्रोडक्ट होते हैं वो सारे डॉट प्रोडक्ट आ जाते हैं। ठीक है, और ये हमें दे रखा है क्वेश्चन के अंदर, ठीक है, कि ये सारे के सारे यूनिट वेक्टर है, तो यहाँ से जो वैल्यूज आएगी ना वो सिर्फ उनके साथ में जो एंगल्स होंगे ना उन्हीं की वैल्यू आएगी, ठीक है ना। 1/2, 1/2, 1/√2, ये आपको दे रखा है 60 डिग्री 60 डिग्री, तो तीसरा एंगल आपका कितना हो जाएगा, L square plus M square plus N square 1 से निकाल सकते हो, वो हो जाएगा 45 डिग्री। ऐसे इसमें 45 45 है तो ये 0 हो जाएगा, और इसमें तीनों इक्वली इंक्लाइंड है, तो जब तीनों इक्वली इंक्लाइंड है तो आपने किए होंगे काफी बार, 1/√3 आती है वैल्यूज। चलिए आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 क्या है देखिए, अल्फा अल्फा की power 4 lie on the inside of the triangle form by this. देखिए ये क्या है आपके सामने, इसमें से x y को अगर मैं कॉमन ले लूं तो ये है x plus y minus 2 equal to 0। तो देखिए यहाँ से जो फॉर्म होने वाला जो ट्राइंगल है ना वो ऐसा बन रहा है, और आपको बोला गया है कि या तो इसके ऊपर है और या इसके अंदर है, क्या अल्फा और अल्फा की पावर 4, और साथ में 1.0 भी पता है आपको 0, 0, ये दोनों इस लाइन के किधर है, एक ही साइड में है, और दो पॉइंट अगर लाइन में एक ही साइड पे होते हैं, ठीक है, क्योंकि हमेशा लाइन के इधर रहेगा ओरिजिन भी और ये पॉइंट भी हमेशा इधर रहेगा, ठीक है, और साथ में इसके अंदर होगा, इसकी कंडीशन लगानी है, तो इसके लिए सिंपल सी बात है, बस अल्फा को ग्रेटर देन 0 बना दो तो ऑटोमेटिकली इसके अंदर ही रहेगा, इसके बाहर कभी जाएगा ही नहीं, ठीक है। अब रही बात कि अगर अल्फा ग्रेटर देन 0 है, ठीक है, तो नीचे भी तो आ सकता है, तो नीचे कभी आएगा ही नहीं क्योंकि अल्फा की पावर 4 है वाई कोऑर्डिनेट, ठीक है ना, जो हमेशा कैसा रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। तो इसमें पुट करते हैं, देखिए कितना आएगा, किसमें पुट करना है, इसी में पुट करना है, अल्फा प्लस अल्फा की पावर 4 माइनस 2, और साथ में आएगा आपके सामने कितना, 0 0 माइनस 2, 0 प्लस 0 प्लस माइनस 2, और ये कैसा होना चाहिए, सेम साइड ग्रेटर देन 0 होना चाहिए, इक्वल टू 0 होगा तो भी चल जाएगा क्योंकि ऊपर भी हो सकता है, ठीक है। इसको सॉल्व किया तो हमें मिला अल्फा की power 4 plus alpha minus 2, minus से मल्टीप्लाई कर दिया, लेस देन और equal to 0। Alpha equal to 1 इसको सेटिस्फाई कर रहा है तो एक फैक्टर तो होगा अल्फा माइनस 1, और दूसरा देखते हैं क्या बनेगा, अल्फा क्यूब, अल्फा की पावर 4 माइनस अल्फा क्यूब आ गया तो प्लस अल्फा क्यूब चाहिए, तो alpha square, alpha plus alpha cube आ गया माइनस अल्फा स्क्वायर तो प्लस अल्फा स्क्वायर चाहिए, तो अल्फा प्लस अल्फा स्क्वायर आ गया माइनस अल्फा, तो प्लस अल्फा में वहां पर दे रखा है तो क्या करेंगे, प्लस 2, ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा 2 अल्फा और माइनस अल्फा मिलके अल्फा, और साथ में आ गया minus 2 will be less than और इक्वल टू 0। देखिए अल्फा ग्रेटर देन 0 होना चाहिए अंदर रहने के लिए, ठीक है, या इस एक्स एक्सिस के इधर रहने के लिए, ठीक है, क्योंकि नहीं तो पॉइंट इधर भी जा सकता है इस लाइन के अंदर हमने जो कंडीशन लगाई है, या फिर आप ये भी कंडीशन लगाओगे कि ये पॉइंट एक्स एक्सिस के ऊपर होना चाहिए, वाई एक्सिस के राइट हैंड साइड में होना चाहिए, ठीक है ना, वहां से आपको वो कंडीशन मिलेगी कि अल्फा ग्रेटर देन 0 होना चाहिए। देखिए यहां से हमें क्या मिल रहा है कि ये नंबर जो है ना अल्फा ग्रेटर देन 0 के लिए हमेशा पॉजिटिव है, और अगर ये हमेशा पॉजिटिव है तो ये नेगेटिव तभी होगा जब alpha -1 less than equal to 0 हो जाए। मीन्स अल्फा की वैल्यू क्या हो, लेस देन और इक्वल टू 1 हो जाए। और हमसे क्या पूछा है, then the find the largest possible value of this, इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है। तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू तभी होगी जब अल्फा कितना हो जाए आपका 1 हो जाए, क्योंकि अल्फा अगर 1 से छोटा हो जाएगा तब तो वो आंसर और छोटा हो जाएगा। तो अल्फा की मैक्सिमम वैल्यू 1 है तो इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी आपकी 3 आ जाएगी। तो आपका सही आंसर होगा 0 3। ठीक है, आप ये मत सोचना कि सिर्फ ये कंडीशन लगाने से ये पॉइंट इधर भी तो जा सकता है, तो इधर नहीं जाएगा क्योंकि हमने ये कंडीशन भी लगा दी है साथ में। नीचे आएगा नहीं कभी क्योंकि अल्फा की पावर 4 हमेशा पॉजिटिव रहेगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4। देखिए क्या है, tan square x cot square x का greatest integer, then find the points at which f x is discontinuous in 0 से 2 पाई। देखिए दोनों का मल्टीप्लीकेशन है, हमें पता है कि 0 से पाई बाई 4 के अंदर tan x 0 से 1 के बीच में होता है और उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर 0 हो जाएगा, तो ये आपका यहाँ पर आ जाएगा और ये पॉइंट आपके पास में हो जाएगा पाई बाई 4। पाई बाई 4 से पाई बाई 2 जाएंगे तो कॉट स्क्वायर x 0 से 1 होता है और कॉट स्क्वायर x जब 0 से 1 होगा तो उसकी वजह से 0 हो जाएगा और वापस पहुंच जाएंगे हम इसी दुनिया में जिस दुनिया में पहले थे, ये पहुंच गए पाई बाई 2 तक। ऐसे ही आपका आगे चलेगा क्योंकि स्क्वायर है, कोई फर्क पड़ेगा नहीं, ठीक है ना, यही इसका पीरियड हो जाएगा। तो जैसा 0 से पाई बाई 2 में आ रहा है वैसा ही आपके पास में आगे चलता रहेगा और कब तक चलेगा, जब तक आपका इंटरवल दिया गया है क्वेश्चन में 0 से 2 पाई, तो 0 से 2 पाई तक इसी तरीके से चलता रहेगा। तो कितने पॉइंट्स आएंगे बच्चों, पाई बाई 2 के बाद में आएगा 3 पाई बाई 4, 3 पाई बाई 4 के बाद आएगा पाई, पाई के बाद में आएगा मीन्स हर 90 इंटरवल के बीच में आपको 2 पॉइंट मिल जाएंगे, 90 तक 2, 180 तक 2, 4, 270 तक 2, 6 और एक पॉइंट बीच में आएगा 270 से 2 पाई के बीच में, क्योंकि 2 पाई को काउंट नहीं करना, जैसे 0 को काउंट नहीं किया था, तो टोटल 7 पॉइंट आएंगे आपके जहां पर ये कैसा हो जाएगा, डिसकंटिन्यूअस। ठीक है, अच्छा यहाँ भी 0 और यहाँ पर भी 0 क्यों आया, क्योंकि 0 से पाई बाई 4 में ये 0 होता है और पाई बाई 4 से पाई बाई 2 के अंदर दूसरे वाला 0 होता है। हमें तो दोनों का प्रोडक्ट चाहिए, तो एक 0 हो गया तो दूसरे वाला चाहे कुछ भी हो आंसर तो 0 ही आना है। ठीक है, चलिए काउंटिंग कर लीजिए अगर आपको कोई दिक्कत हो रही हो। वैसे देखिए पाई बाई 2 तक आपके पास में कितने आ रहे हैं, 2 पॉइंट आ रहे हैं, या आप ऐसे कह सकते हो कि चारों इंटरवल, चारों क्वाड्रेंट में एक एक पॉइंट मिलेंगे, जैसे pi pi 4 3 pi pi 4 है, तो हर क्वाड्रेंट में एक पॉइंट मिलेगा, 4 पॉइंट तो होंगे वो, और 3 पॉइंट होंगे आपके 90, 180 और 270, तो टोटल हो गए 7 पॉइंट। और 0 और 360 को आपको काउंट नहीं करना है क्योंकि 0 से 2 पाई ओपन इंटरवल आपको दिया गया है, तो टोटल 7 पॉइंट आएंगे यहाँ पर। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 5, देखिए क्या है। From any point on the line, इस लाइन के ऊपर कोई भी एक point, tangents are drawn to the ellipse, इसके ऊपर टेंजेंट्स ड्रॉ करनी है। It is given that chord of contact passes through a fixed point, उस पॉइंट से जो कॉर्ड ऑफ कॉन्टेक्ट जा रही है वो किसी एक फिक्स्ड पॉइंट से पास कर रही है। Then find the number of different possible integral values of t plus 2 का whole square for which the fixed point always lies inside the ellipse. देखिए बच्चों, पहले हमको फिक्स्ड पॉइंट निकालते हैं, उसके लिए हमें दे रखा है कि x plus y will be equal to 1 upon t plus 2। तो मान लेते हैं कि हमारा x coordinate alpha है, तो y coordinate हो जाएगा 1 upon t plus 2 minus alpha. ये हमारा पॉइंट है जहां से हमें कॉर्ड ऑफ कॉन्टेक्ट खींचनी है, टेंजेंट्स खींचनी है, मीन्स उनके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से जो लाइन पास होगी वो कॉर्ड ऑफ कॉन्टेक्ट ही होगी, और उसकी इक्वेशन होगी t equal to 0। T equal to 0 जब लगाएंगे इसमें तो हमें मिलेगा 4x x1 that is alpha plus 16 y y1, y1 कितना है 1 upon t plus 2 minus alpha और minus 1 will be equal to 0। देखते हैं कितना आएगा पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। तो सबसे पहले तो कांस्टेंट टर्म आ रही है मेरे पास 16y divide by t plus 2 और माइनस 1, और अल्फा का कोएफिशिएंट आएगा मेरे पास 4x और minus 16y will be equal to 0। तो देखो बच्चों y की वैल्यू आएगी यहाँ से, इसको जब ये 0 होगा तो y आ जाएगा और y की वैल्यू आएगी मेरे पास t plus 2 by 16, और x की वैल्यू आएगी मेरे पास में यहाँ से, x किसके इक्वल होगा 4y के, तो 4 टाइम तो एक 4 कट जाएगा, t plus 2 divide by 4 आ जाएगा, यह एक 4 से मल्टीप्लाई कर दो उसको, तो ये x और y ये आपका पॉइंट है और ये पॉइंट इस इलिप्स के अंदर लाई कर रहा है। तो देखते हैं कि t plus 2 की वैल्यू क्या आ रही है। अच्छा, t plus 2 के होल स्क्वायर की वैल्यू मेरे को चाहिए, तो t plus 2 को मैं क्या मान लूं, जो मेरे को चाहिए उसको मैं बीटा मान लेता हूं, ठीक है ना, बीटा स्क्वायर चाहिए मेरे को, ठीक है, बीटा स्क्वायर की वैल्यू चाहिए। तो देखिए t plus 2 को मैंने बीटा माना, तो ये बीटा बाई 4 आप क्या करो पुट कर दो किसके अंदर, इलिप्स के अंदर, वहां बीटा बाई 4, यहाँ पर बीटा बाई 16, तो देखिए कितना आएगा 4 time beta square by 16 का square, 16 into 16 plus 16 into y square अच्छा मैंने गड़बड़ कर दिया, x coordinate है बीटा स्क्वायर बाई 16, तो एक ही 16 आएगा, प्लस 16, इसकी वैल्यू आएगी beta square by 16 into 16 और इक्वल टू में दे रखा है आपको 1। अच्छा ये इसके अंदर है तो ये लेस देन 0 होना चाहिए, ठीक है, ये कंडीशन होती है अंदर होने की। यहाँ पर देखो क्या कटा, यहाँ पर ये जाएगा आपका पूरा 16 का 16 एज it is, तो यहाँ पर बचेगा 4 बीटा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर और नीचे है आपके पास में 16 और 16, यही आ रहा है बीटा स्क्वायर, x की वैल्यू 4 इंटू वाई 4, तो beta square by 4, beta by 4 का होल स्क्वायर, तो 4 into this plus 16 into y square और वाई स्क्वायर के अंदर beta square by 16 into 16, तो 16 पूरा चला गया, तो 4 plus 5, so 5 beta square will be less than और इक्वल टू 16। तो बीटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होनी चाहिए, लेस देन और इक्वल टू 16 बाई 5। तो इसके लिए पॉसिबल इंटीग्रल वैल्यूज क्या क्या हो सकती है आपकी, 1, 2 और 3। बीटा स्क्वायर की 3 पॉसिबल वैल्यूज आ सकती है, क्योंकि बीटा स्क्वायर कभी नेगेटिव हो नहीं सकता और कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, तो आपके पास में 3 ही पॉसिबल इंटीग्रल वैल्यूज पॉसिबल है, तो आपका आंसर हो जाएगा 0 3। चलिए इसी के साथ आपके पेपर का लास्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, that is question number 6। और क्या है देखिए क्वेश्चन नंबर 6, इसमें आपको दिया है कि if in a triangle ABC it is given that sin C will be equal to this and one side of the triangle is 2, then find the ratio of maximum possible area of the triangle. देखिए क्या है, sin C cos A plus sin A, sin A को भी इधर ले आओ, will be equal to कितना है, √2। देखिए sin A और cos A है, तो इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू आ सकती है वो कितनी आ सकती है, वो आ सकती है sin square C plus 1। Cos A का कोएफिशिएंट sin C और sin A का कोएफिशिएंट 1, तो इसकी मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू ये हो सकती है। और ये तभी आएगा जब sin C कितना हो जाए, sin C आपके पास में क्या हो जाए, 90 डिग्री हो जाए, और नहीं तो ये हमेशा उससे कम होगा, जबकि हमें ये √2 के इक्वल दिया हुआ है, ठीक है। तो ये तभी हो सकता है जब C angle आपका कितना हो, 90 डिग्री, और जब C 90 होगा तो आपके पास में जब C 90 put करोगे तो sin A plus cos A कितना दे रखा है, √2। तो यहाँ से आपको स्क्वायरिंग कर दीजिए या सीधा सॉल्व कर लीजिए, कैसे जैसे भी सॉल्व करेंगे 1/√2 से डिवाइड कर दीजिए, तो ये बनेगा sin A plus pi by 4 will be equal to 1।
इसकी वैल्यू 1 अगेन, क्योंकि ये ट्राइंगल का एंगल है, C पहले से 90 डिग्री आ चुका है, ठीक है, तो इसकी वैल्यू 1 तभी होगी जब A कितना होगा 45 डिग्री, और A जब 45 डिग्री है तो B भी कितना हो जाएगा 45 डिग्री। अब देखिए दो पॉसिबिलिटीज हो सकती है, क्योंकि एंगल्स तो यही रहेंगे, लेकिन आपके सामने दो पॉसिबिलिटीज बन सकती है। या तो क्या हो सकता है, या तो ये साइड 2 हो सकती है, और क्योंकि A और B angle same है तो या ये दोनों साइड आपकी 2 हो सकती है। तो जब ये दोनों 2 होगी, ठीक है, तब तो ये हो जाएगी 2√2, और जब ये 2 होगी तो ये हो जाएगी √2 और √2। तो आपसे क्या पूछा है, maximum possible area of the triangle to minimum possible area of the triangle. तो देखिए जब वो केस बनेगा तब मैक्सिमम एरिया आएगा, तो आपका आंसर आएगा 1/2 इंटू 2 इंटू 2, और जब ये केस बनेगा तब आपका एरिया आएगा 1/2 इंटू √2 इंटू √2। इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, यही आपका रेशियो होगा। क्या आ रहा है देखिए, ये तो कट जाएगा, एक 2 कट जाएगा तो एक 2 बच जाएगा आपका, और आपका सही आंसर जो होगा वो कितना हो जाएगा 0 2। क्लियर है? इसी के साथ आपका आज का सॉल्यूशन कंप्लीट होता है। फिर भी चलिए किसी को भी कोई भी डाउट हो तो आप आकर के पूछ सकते हैं डाउट क्लास में। Okay, thank you very much.